So hey guys, this is point के welcome to another video. तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी YouTube videos के लिए एक अच्छा और प्रोफेशनल thumbnail कैसे बना सकते हैं। देखिए आपको पता होगा कि वीडियो का एक वायरल करने के लिए या वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दो होती हैं। सबसे पहले आपका thumbnail और दूसरी चीज़ आपके टैग्स। जैसे कि मैंने अपनी एक सीरीज़ बनाई थी यूट्यूब हेल्प करके, उसमें मैंने पूरा बता रखा है कि आप एक वीडियो कैसे अपलोड कर सकते हैं या फिर आपको क्या क्या करना पड़ेगा अगर आपका एक नया यूट्यूब चैनल है। तो इस वीडियो सीरीज़ में आपको सब कुछ पता चल जाएगा जो आपको पता होना चाहिए अपना यूट्यूब चैनल सेट करने के लिए। उसमें मेरी एक वीडियो रह गई थी कि thumbnail कैसे बनाना है, तो मैं वो वीडियो आज बना रहा हूँ। तो आप इस वीडियो को देख के पता कर सकते हैं कि आप एक प्रोफेशनल thumbnail कैसे बना पाएंगे। तो देखिए आपको thumbnail बनाने के लिए कहीं और किसी और ऐप की तरफ जाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आपका एक ऐप है जो एवरग्रीन है और वो बिल्कुल ट्रस्टेड है कि और ऐप पर मैं भरोसा नहीं कर सकता। एक ऐप है जो ट्रस्टेड है वो है पिक्सार्ट। उससे आप thumbnail बहुत ईजिली बना पाएंगे और सारे फंक्शन आपको उसके अंदर मिल जाएंगे। तो आइए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपना पिक्सार्ट आप ओपन कर लीजिए। तो जैसे आप पिक्सार्ट ओपन करेंगे तो देखिए जैसे आपका पिक्सार्ट होगा बीच में प्लस का निशान दिखाई दे रहा होगा, आपको उस प्लस के साइन पे क्लिक करना है। और जैसे ही आप प्लस के साइन पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए, आप देखिए आपके पास तीन चार ऑप्शन होते हैं। मैं पहले क्या करता हूँ, अपनी एक आपको अगर आप फेस कैम वीडियो बना रहे हैं तो आप अपना फोटो thumbnail में ज़रूर लगा दीजिए, उससे काफ़ी इफेक्ट पड़ता है। जैसे मैं फेस कैम वीडियो बना रहा हूँ तो यहाँ पे मैं अपना फोटो ले लेता हूँ। एक मेरा देखिए गंदा सा फोटो यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे देखिए आप क्या कीजिए, कुछ आपके पास ऑप्शन क्या है, या तो आप इसी फोटो में आपको दिखाई दे रहा होगा ये जगह यहाँ पे खाली है, इतनी जगह पे मैं कुछ लिख सकता हूँ। जैसे कि हम इसी वीडियो को ले लेते हैं, जैसे कि मेरा ये है, पर देखिए यहाँ पे इस ये खाली है तो मैं इस जगह पर कुछ लिख सकता हूँ। तो देखिए हम क्या लिखते हैं, यहाँ पे आप नीचे, यहाँ देखिए नीचे बहुत सारे ऑप्शन हैं, यहाँ पे आप टेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। जैसे हम टेक्स्ट पे क्लिक किया तो यहाँ पे आप लिखिए, देखिए ये हो गया, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर दीजिए। यहाँ पे देखिए नीचे आपके बहुत सारे ये फॉन्ट के ऑप्शन है। तो ये देखिए आपका जो है यहाँ पे ये आ चुका है। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा गायब गायब सा लग रहा है, तो आप यहाँ पे क्या कीजिए कि आप यहाँ पे नीचे देखो और भी ऑप्शन है, कलर पे जाइए। कलर पे जाने के बाद यहाँ पे कलर चेंज कर सकते हैं आप। देखिए रेड कर दीजिए, पर रेड यहाँ पे कुछ दिख नहीं रहा है तो आपको वही आपका थोड़ा लगाना पड़ेगा कि कौन सी चीज़ यहाँ पे सही रहेगी। उसके बाद देखिए यहाँ पे स्ट्रोक का ऑप्शन है, आप इसको हाईलाइट कर सकते हैं, बॉर्डर आपके थोड़े हाईलाइट हो जाएंगे। स्ट्रोक पे जैसे क्लिक करेंगे देखिए आप कुछ हाईलाइट हो गया है, थोड़ा आप इसको बढ़ा सकते हैं इसके, तो ये हमने थोड़ा बढ़ा दिया है। आप बात ध्यान रखिए कि आपको ऐसा रखना है कि ये विजिबल हो जाए। तो यहाँ पे देखिए ये जगह है, यहाँ पे ये थोड़ा विजिबल रहेगा तो मैं यहाँ पे इसे लगा सकता हूँ, पर मैं आपको भी एग्जांपल दिखा रहा हूँ तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस जगह पर अगर ये रखा है तो स्ट्रोक हो गया। उसके बाद आप यहाँ पे रेड कर सकते हैं, वाइट स्ट्रोक भी कर सकते हैं। देखिए वाइट में दिखाई दे रहा है तो हम वाइट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। देखिए वाइट हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। अगर आप इसे और यहाँ पे रखेंगे तो ये थोड़ा खो जाएगा, यहीं पे रखिए। तो ये देखिए हो गया। उसके बाद ओपेसिटी हो गई, आप इतना गायब करना चाहते हैं या कुछ, वो आपके ऊपर ऑप्शन आ गया। फिर उसके बाद शॉर्ट शेडो, आप थोड़ा शेडो में रखना चाहते हैं, देखिए ब्लर का यहाँ पे शेडो का ऑप्शन है, थोड़ी सी शेडो भी डाल लेते हैं। तो ये कुछ ठीक लग रहा है, कुछ कुछ ठीक ही लग रहा है। देखिए how to make thumbnail हो गया। अब यहाँ पे आप क्या कीजिए कि आपने कोई thumbnail यहाँ पे सेलेक्ट किया हुआ होगा तो आप उसको ले सकते हैं। जैसे मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, जैसे मैंने इसका ही स्क्रीनशॉट ले लिया। उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या कीजिए आप अपना, ये देखिए यहाँ पे फिट टू यहाँ पे ऐड फोटो का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आप ऐड फोटो पे क्लिक कीजिए। जैसे ऐड फोटो पे क्लिक किया आपने, जब स्क्रीनशॉट लिया इसको चूज़ कर लीजिए। जैसे आपका स्क्रीनशॉट चूज़ हुआ, यहाँ पे देखिए नीचे आपने जैसे इमेज सेलेक्ट की तो यहाँ पे नीचे क्रॉप का ऑप्शन है, क्रॉप पे क्लिक कीजिए और ये आप इतना चीज़ ये क्रॉप कर लीजिए। ये हमने क्रॉप कर ली, हो गया। अब यहाँ पे आप इसको यहाँ पे लगा दीजिए इस नीचे। मैं आपको ऑप्शन दिखा रहा हूँ क्योंकि मेरा कोई thumbnail मैं सेलेक्ट किया हुआ नहीं था। तो यहाँ पे आप ऐसे ऐसे ऊपर लिख दिया how to make a thumbnail और नीचे आपने फोटो लगा दिया। इस फोटो में आप क्या कर सकते हैं और इसमें आप बॉर्डर बना सकते हैं। ये देखिए हमने बॉर्डर सेलेक्ट किया तो ये देखिए यहाँ पे बॉर्डर आ गया कुछ थोड़ा थोड़ा, आप इसको यहाँ पे बॉर्डर हमने ले लिया। चलिए यहाँ पे इतना बॉर्डर लगा के हमने कर लिया। तो ये हमारा था how to make a thumbnail का हमने ऐसे। देखिए एक तो ऑप्शन ये है कि आप अपने फोटो के साइड में आपको कोई जगह दिखाई दे रही है, कोई स्पेस आपने छोड़ी है, तो ये देखिए यहाँ पे या क्या है, एक प्रॉब्लम है कि मैं ऐसे साइन कर रहा हूँ, तो आप ध्यान रखिए जब आपको फोटो खींचना हो तो मतलब ऐसे आप जब thumbnail के लिए अपना फोटो खींचेंगे तो आप देखिए कि इस साइड आपको स्पेस रखनी है, ना कि इस साइड, ठीक है। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी होगी। ये हो गया आपका पहला। मैं बात बताऊँ, अगर आपने ऐसे फोटो भी खींच लिया है तो आप और क्या कर सकते हैं। तो ये देखिए आप इसको तो यहाँ पे बैक बैक कर दीजिए, ये आपका हो गया। आप एक काम कीजिए, यहाँ से टूल्स पे जाइए और यहाँ पे आप सिलेक्शन पे क्लिक कीजिए। जैसे सिलेक्शन पे करेंगे आप इसको इतने चीज़ पे सेलेक्ट कर लिए। सिलेक्शन मैंने अभी कहाँ से खोला था ये बताता हूँ मैं। ये हम ले लिया, यहाँ पे आप इसको ऊपर से कट का ऑप्शन है, कट कीजिए और यहाँ पे फिर से पेस्ट कर दीजिए और इसको आप खिसका के यहाँ पे ले आइए। देखिए यहाँ पे आप ले आए, बस यहाँ पे आप इसको कर दीजिए, हो गया आपका। एक बार और कर दीजिए तो ये आपका हो चुका है। अब आप क्या कीजिए, यहाँ पे एक, यहाँ पे आप क्या कीजिए, यहाँ पे आपको ब्रशेस का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा नीचे, ब्रशेस लीजिए और यहाँ पे आप कोई भी कलर सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि हमारा आप ये रेड, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, ये नहीं कि बहुत अच्छा thumbnail बना के दिखा दूंगा। तो ये देखिए यहाँ पे आप इसको लीजिए और यहाँ पे इसका ब्रश का साइज़ बढ़ा दीजिए और इस साइड आप कोशिश कीजिएगा इधर से आपका बिल्कुल सीधा रहे, मैं थोड़ा गलत हो गया। फिर देखिए ये हो गया। यहाँ पे जैसे मेरा आपने मेरे और thumbnail देखे होंगे, यहाँ पे ऐसे मैं एक साइड आ, कोई कलर कर देता हूँ और दूसरी साइड में यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पे आप टेक्स्ट कीजिए जिससे थोड़ा हाईलाइट होकर दिख सके। यहाँ पे देखिए thumbnail in फाइव मिनट्स। तो देखिए thumbnail इन फाइव मिनट्स पे क्लिक कीजिए। ये तो हमने ऐसे ही कुछ चूज़ कर लिया। उसके बाद देखिए यहाँ पे आप इसका ले सकते हैं, यहाँ पे लगाइए इसको thumbnail इन फाइव मिनट्स। उसके बाद देखिए कलर, कलर हम यहाँ पे रेड चूज़ कर लेते हैं। स्ट्रोक, स्ट्रोक अपन वाइट लीजिए, अच्छा लगेगा इस जगह पे वाइट, देखिए अच्छा लग रहा है। बाकी आप यहाँ पे आगे चलेंगे तो शैडो, आप थोड़ा सा शेडो लेंगे, शेडो भी अच्छा लग रहा है। देखिए आप थोड़ा सा बड़ा कर लीजिए इसको, ये आपका ये रहा, ये देखिए यह हो गया। अब इसमें आप कोई भी फोटो ऐड कर दीजिए, जैसे कि हमने ये अभी मान लीजिए हमने ये thumbnail बनाया है, जैसे ये thumbnail था, मान, मान लीजिए कोई और thumbnail आपकी किसी और वीडियो का, या फिर आपको दे thumbnail डालना है तो आप एग्जांपल देना पड़ेगा एज ए पिक्चर, आप मर्जी आपकी दे सकते हैं, आप नहीं भी दे सकते। तो ये देखिए यहाँ पे हमने ये सेलेक्ट किया और यहाँ पे हमने लगा दिया। देखिए ऐसे आप एक thumbnail बना सकते हैं। ये दूसरा आइडिया हो गया हमारा, पहला मैंने अभी कुछ देर पहले बताया। और एक और आप आइडिया ले सकते हैं। देखिए आप यहाँ पे आपको दो हो गए, बाकी यहाँ पे कट कीजिए, डिस्कार्ड कर दीजिए इसको, थोड़ा पीछे लीजिए। और देखिए मैं तीसरा और एक और आइडिया देता हूँ कैसे बना सकते हैं और क्या बना सकते हैं। देखिए आपका यहाँ पे आपको डाउनलोड कर लेना होगा ये एक ब्लैक शेडेड, मतलब हाफ शेडेड एरिया, आपको ट्रांसपेरेंट हाफ शेडेड एरिया आप डाल देंगे तो मिल जाएगा आपको नेट पे, या मैं काम करूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप इसको लीजिए और ये अपने शेडेड एरिया को यहाँ पे, या फिर एक और आइडिया देखो आपका यहाँ पे थोड़ा फोटो आपका थोड़ा काला हो गया इसकी वजह से, इसको आप यहाँ पे डिलीट कीजिए। और आप क्या कीजिए, यहाँ पे टूल्स पे जाइए, थर्ड लाइन में फर्स्ट ऑप्शन सिलेक्शन, उसको लीजिए। यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे इसको सेलेक्ट कीजिए, ये हमने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद कट कीजिए, पेस्ट कर दीजिए, थोड़ा सा इसको आप इधर ले लीजिए, ले लिया। उसके बाद यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर दीजिए। देखिए वो हमने क्यों किया, क्योंकि हमारा जो बैक वाला एरिया था वो थोड़ा प्रॉब्लम दे रहा था। उसके बाद देखिए आप यहाँ पे ऐड फोटो, ये आप शेडेड एरिया डाउनलोड कर सकते हैं जैसे कि मैंने बताया। ऐसे इसको रोटेट कीजिए, इसको बड़ा कीजिए और यहाँ पे देखिए हमने जो यहाँ पे क्रॉप किया था वो ब्लैक एरिया के पीछे ढक चुका है। ये देखिए इतना आप इसको ऐसे छोड़ दीजिए, ये हो गया। ये देखिए अब आप इसको यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। अगर देखिए आपका जब मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि भैया यहाँ पे आप अपना कर वो लिख सकते हैं, पर साइड में आपको दिखाई नहीं दे रहा था क्योंकि सामान वामान रखे थे। तो यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, टेक्स्ट, और यहाँ पे आप डालिए thumbnail इन फाइव मिनट्स। देखिए thumbnail में अपना ज़्यादा कुछ मत लिखिएगा, क्योंकि ये पाँच कुछ सेकंड के लिए ही आपका thumbnail आंखों के सामने किसी के आता है, वो कहाँ तक पड़ेगा आपके thumbnail को। तो उसमें आप छोटी छोटी जानकारी लिखिए जिससे आपकी वीडियो के बारे में पता चल जाए। कलर आप रेडी ले लीजिए, स्ट्रोक, स्ट्रोक वाइट, थोड़ा सा इसका बढ़ा लेते हैं अमाउंट। बाकी शेडो, शेडो का कुछ काम नहीं है क्योंकि ब्लैक के ऊपर लगाना है। तो यहाँ पे आप इसको अगर ऐसे लगाएंगे तो देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा थोड़ा हाईलाइट होके आया है। अब पहले आपको थोड़ा गायब गायब सा हो रहा था। तो यहाँ पे देखिए ये आपका ये हो गया thumbnail इन फाइव मिनट्स। उसके बाद ऐड फोटो, कोई भी thumbnail डाल लीजिए, जैसा कि मैंने बताया, क्योंकि आपको एग्जांपल देना, नीचे की जगह भी भरनी है। आप कुछ और भी लिख सकते हैं, देखिए अपने क्रिएटिविटी के ऊपर है, मैं आपको आइडियाज़ दे रहा हूँ, बाकी आप इसमें से अपने हिसाब से जो चाहें वो लिख सकते हैं। ये हो गया। यहाँ पे आप इसमें बॉर्डर भी बना सकते हैं। देखिए बॉर्डर हुए आपके इनसाइड या आउटसाइड, ये इनर वाला, इनर वाला बढ़ाइए और आउटसाइड वाला ख़त्म कर दीजिए। ये हो गया वाइट, ये हमने यहाँ पे लगा दिया। तो ये देखिए ये आपका तीसरा हो गया आइडिया जिससे आप thumbnail बना सकते हैं। देखिए मैं डिटेल में पूरी वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ी लंबी हो सकती है पर आपको उसके साथ थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा। तो ये देखिए ये आपका तीसरा हो गया। अब एक और तरीका मैं आपको दिखाता हूँ, ये आपका बन के आया है। देखिए आप इसको बैक बैक कर दीजिए। अब एक और मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए क्या होता है कभी कभी, ये आप यहाँ पे ब्रश लीजिए, ब्रश आपने लिया, इसको पूरा आप ग्रे से ब्रश कर दीजिए अपने किसी भी फोटो को। ये आपने अपने फोटो को पूरा ग्रे कर दिया, ठीक है। अब क्या कीजिए, आप यहाँ पे ऐड फोटो का ऑप्शन है उस पर क्लिक कीजिए। ऐड फोटो पे करने के बाद अब यहाँ पे आप अपना फोटो ये वाला उठाइए। यहाँ पे क्या कीजिए आप कि यहाँ पे आपका ऑप्शन है एक सबसे लास्ट में फ्री क्रॉप का, तो आप उस पर क्लिक कीजिए। देखिए बहुत अच्छा है, यहाँ पे आपका क्रॉप करना है, बाकी और किसी चीज़ को नहीं, तो पर्सन पे क्लिक कीजिए। पर एक इसके साथ एक प्रॉब्लम है, ये बिल्कुल अच्छे तरीके से क्रॉप नहीं कर पाता है, तो आपको कुछ थोड़ा इसमें आ, करना पड़ेगा अपनी तरफ से एडिटिंग, और आपको यहाँ पे चूज़ करना होगा। जैसे देखिए आप इसमें अगर आगे करेंगे, देखिए इसने हाथ वाथ छोड़ दिया, तो आप फिर से बैक कीजिए और इसको अब आप ब्रश लेके थोड़ा यहाँ पे चीज़ें सेलेक्ट कर लीजिए जो होनी है।
Few moments later.
तो देखिए यहाँ पे जैसे तैसे करके ये मैंने दिखा दिया है, पर आपको बिल्कुल एग्जैक्ट करना है हर चीज़, हर बॉडी पार्ट जो दिखाई दे रहा है। फिर ये देखिए यहाँ पे आप इसको सेव करेंगे तो ये ऐसे आ जाएगा। यहाँ पे आप इसको ऐसे करके सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे लगा लीजिए। देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा थोड़ी सी प्रॉब्लम रह गई है यहाँ पे, देखिए कान के पास रह गई है या फिर थोड़ा हाथ के पास। तो आपको मैं एग्जाम्पल की तरह बता रहा हूँ, ऐसे नहीं कि मुझे एक्यूरेट बना के दिखाना है। तो ये देखिए यहाँ पे आपका ये हो गया। आप जैसे आपका बैकग्राउंड अलग रखना चाहें तो ये टेक्निक उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है। उसके बाद यहाँ पे इसको हटा दीजिए और यहाँ पे आप क्या कीजिए कि अगर जैसे आपका कहीं कहीं रह चुका है तो ये आपका ऐड फोटो पे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे जैसे thumbnail सेलेक्ट किया है किसी वीडियो का, जैसे हम, और यहाँ पे इसको लगा दीजिए। जब तक पूरा बनना जाए तब तक इसको यहाँ पे ऊपर सेलेक्ट के निशान में नहीं क्लिक करना, वरना आप कुछ चेंज नहीं कर पाएंगे। जहाँ सेलेक्ट के निशान में क्लिक कर दिया आप ना इसको हिला पाएंगे ना इसको, तो उसको अभी मत दबाइएगा। तो एक बात ध्यान रखिएगा, जैसे ये आपका बनाया है, अगर आप थोड़ी इसकी खामियाँ खामियाँ थोड़ी छुपाना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए बॉर्डर का ऑप्शन है, ये कम कीजिए और यहाँ पे इसका बॉर्डर बना दीजिए, जैसे हमने बॉर्डर बना दिया तो ऐसे आप इसका बॉर्डर भी बना सकते हैं। उसके बाद टेक्स्ट पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे दबाइए, ये हमने यहाँ पे चूज़ करके इस जगह पे लगा लीजिए, ये हमने लगा लिया। जैसे ब्लैक है तो ऊपर हम वाइट स्ट्रोक रखते हैं, अगर वाइट होता है तो ऊपर ब्लैक स्ट्रोक रखेंगे हाईलाइट करने के लिए, वो तो कॉमन सेंस है। उसके बाद देखिए आप शेडो रखना चाहें थोड़ा सा रख सकते हैं, हो गया।
ये देखिए ये आपका फाइनल thumbnail बन के आया। तो ये हो गया आपका तीसरा आइडिया। जैसे मैंने ये आइडिया दिया, और भी आप क्रिएटिविटी कर सकते हैं। और डीएसएलआर है तो ये बहुत अच्छी रिजोल्यूशन में अपनी फ़ोटो खींचिए, या फिर आपका कोई देखिए आपकी चीज़ का रिव्यू कर रहे हैं तो उसका सिर्फ उसका अच्छे से फ़ोटो खींचिए और अपना साइड में छोटा सा लगा दीजिए, ऐसे ही क्रॉप करके, जैसे मैंने बताया। काफ़ी सारे यूट्यूबर देखे होंगे, काफ़ी सारे आइडियाज़ होते हैं, आप देख सकते हैं, दूसरों के आइडियाज़ ले सकते हैं, फिर अपना नया क्रिएट कर सकते हैं। आप जो चाहें वो इसमें कर सकते हैं, बस अपनी क्रिएटिविटी के ऊपर ही है। सो गाइस वीडियो में इतना ही। मैंने आपको बताया कि thumbnail आप कैसे बना सकते हैं या क्या क्या आइडियाज़ आप ले सकते हैं। काफ़ी सारी चीज़ें मैंने बताई हैं, इनको आप ध्यान में रख सकते हैं और एक thumbnail आप क्रिएट कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो में इतना ही। If you like this video please like and subscribe my channel and follow me Instagram for regular updates. Thank you so much.